नीता जी की निधन की खबर सुनकर परसंसक बोला जब मुलायम नहीं रहें तो मैं जी गर क्या करूँगा की आत्महत्या कानपूर में नीता जी मुलायम सिंग यादो की मौत की खबर सुनकर मजदूर ने आत्महत्या कर ली मचदूर की मौत से परिजनों का रो रोकर बुरा हाल है बताया चारा है कि बर्रा के मदनपूर निवासी राजस कुमार यादो इस पात नगर में मचदूरी करता था काम से वापस घर आते वक्त सोम बार को उन्हें मुलायम सिंग यादो के निधन की बात पता चली इस पर वा बॉखला गया और गाउं के पास पहुंचते ही सोर मचाते हुए कहने लगा कि जब नीता जी नहीं रहें तो मैं जी कर क्या करूँगा इसके बाद एकता पार्क के पास पांडू नदी में छलाग लगा दी राजिस यादो के मौत के बाद पतनी रामरती और चार नाबालिक बेठियां ममता, ललीता, सरीता और आरुसी का हाल बेखाल है भाई अमर बहादूर ने बताया कि बड़े भाईया राजिस का नेतजी से बहुत लगाओ था उनके निधन की खबर सुनकर वह अवसाद में चले गए और आत्महत्या कर ली इकलोता कमाने वाले थे राम ठाकुल पतनी रामरती ने बताया कि रामकुमार इकलोते कमाने वाले थे तीन बेटिया पढ़ाई करती हैं बड़ी बेटी ममता ने बिमारी के चलते पढ़ाई छोड़ दी थी